नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का A.S. ACADEMY में और मैं हूं आपके साथ अरविंद। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में लेकर आया हूं आपके लिए मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग तीन की परीक्षा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी और अदर परीक्षाओं से रिलेटेड। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि पीईबी के द्वारा कल एक विज्ञापन जारी किया गया है। उस विज्ञापन में एक्चुअल में परीक्षा से संबंधित कुछ जानकारी है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसका कन्फ्यूजन है कि एक्चुअल परीक्षा कहाँ होगी और कब होगी और कैसे होगी। तो दोस्तों इस विज्ञापन को मैं पूरा विस्तृत तरीके से आपको समझा दूंगा, क्योंकि कल मेरे पास बहुत सारे कॉल, कमेंट्स और मैसेज भी थे, लेकिन स्टूडेंट्स उस चीज़ को क्लियर नहीं कर पा रहे थे कि एक्चुअल में है क्या, और बहुत से लोगों ने समझाने की कोशिश भी की है। तो हो सकता है उनके माध्यम से आपको ये जानकारी मिल गई हो, लेकिन प्रॉपर ना मिली हो, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा अंत तक। मैं एक एक चीज़ आपको क्लियर कर देने वाला हूं यहाँ पर कि इस जो विज्ञापन निकला है, इस विज्ञापन का मतलब क्या है और इसके माध्यम से अब आपके एग्जाम्स किस तरीके से होंगे। पहले तो मैं आपको पीईबी की जो आप साइट पर जाएंगे तो वहाँ पर नवीन सूचनाएँ पहले ही लिखा आता है और वहाँ पर लिखा है कि विज्ञापन thirty two oblique two zero two zero PEB द्वारा आयोजित परीक्षाओं के लिए मध्य प्रदेश के सभी तिरेपन जिलों में केंद्रों पर ऑनलाइन परीक्षाओं की व्यवस्था तथा integrated online examination management system हेतु ये आपका विज्ञापन दिया था। पीईबी का कहने का मतलब ये था यहाँ पर कि हमारे जो मध्य प्रदेश में तिरेपन डिस्ट्रिक्ट हैं, यानी तिरपन जिले हैं, उन सभी जिलों में अब परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी, जितनी भी हमारी प्रदेश स्तर की परीक्षाएं हैं। अब वो जैसे चाहे पीईबी की एग्जाम के माध्यम से हम बताएं, चाहे वर्ग तीन की एग्जाम हो या पीएटी की एग्जाम हो या पीईटी की एग्जाम हो या ग्रुप डी की हो या ग्रुप थर्ड की हो, जो भी एग्जाम होंगी ये सभी हमारी अब जिले स्तर पर होंगी। दोस्तों आप सभी को पता है कि कोरोना के कारण स्टूडेंट्स को एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाना काफ़ी परेशानी हो सकती है, क्योंकि परिवहन की सुविधाएं इतनी ज़्यादा नहीं है अभी वर्तमान में। और इस कारण क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ा नुकसान ये भी हो सकता है कि कोरोना के कारण हमारे छात्र भी कहीं इसकी चपेट में आ सकते हैं, इसलिए पीईबी ने अभी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ये चीज़ें की हैं। दोस्तों अब जब इस विज्ञापन को आप ओपन करेंगे तो मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूँ इस विज्ञापन में एक्चुअल में क्या है। देखिएगा ये विज्ञापन ओपन हो गया है। प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड, चयन भवन, मेन रोड नंबर, ये तो इसका एड्रेस है, लेकिन एक्चुअल में जो मेन मुद्दे की बात है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिएगा यहाँ पर नोटिस फॉर इनवाइटिंग यानी प्रेजेंटेशन, यहाँ पर समझना इस लाइन का ये मतलब है कि जो इनविटेशन आपको नोटिस दिया गया है इस माध्यम से दिया जा रहा है कि आप अपना प्रेजेंटेशन लेकर हमारे पास आ सकते हैं। समझ रहे हैं, नोटिस फॉर इनवाइटिंग प्रेजेंटेशन मतलब यहाँ पर प्रेजेंटेशन के लिए इनवाइट किया गया है। वो आगे किसके लिए किया गया है वो भी मैं बता देता हूँ। MP Professional Examination Board PEB conduct entrance requirement and eligibility examination for various state level department colleges etc in the state. मतलब यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि एमपी में जो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड है उसके द्वारा जो एंट्रेंस एग्जाम हमारे कंडक्ट होते थे उसके लिए एग्जामिनेशन फॉर वेरियस अलग अलग तरीके के स्टेट लेवल पर होते थे, उनमें सभी डिपार्टमेंट्स के लिए होते थे और कॉलेजेस के लिए ईटीसी स्टेट्स हैं ना। तो PEB invite agency for presentation for following works, मतलब पीईबी ने, मतलब प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड ने विभिन्न तरीके की जो भी हमारे राज्य में इनवाइट एजेंसियों को इनवाइट किया है कि आप अपना प्रेजेंटेशन लेकर हमारे पास आ सकते हैं, क्योंकि हमें अपने डिस्ट्रिक्ट लेवल पर एग्जाम कराना है। तो यदि आपके पास कोई प्रोजेक्ट है, आपके पास कोई प्लान है तो हमें बता सकते हैं और उसके माध्यम से हम आपको वो टेंडर टाइप का दे सकते हैं। ये है। आगे देखो काम भी लिखा है और उन्होंने बताया भी कि date of presentation at PEB office में आपको कब इसको सबमिट करना है। सबसे पहले बात यह है, आपके पास setup, operate and maintain online testing and training center at government educational institution and 53 district in MP। मतलब आपके पास हमारे मध्य प्रदेश के तिरपन जिले में ही एक अच्छा सेटअप होना चाहिए। Operate and maintenance and online testing and training उसका सेंटर होना चाहिए आपके पास। उसके लिए आप 25 एंड 26 सितंबर एट साढ़े ग्यारह से लेकर आप साढ़े पाँच बजे तक इसको आप सबमिट कर सकते हैं। वहाँ पर पीईबी की ऑफिस में प्रेजेंटेशन को लेकर आ सकते हैं। Integrated online examination management system end to end software solution, ये एक्चुअल में एक सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन से ही होगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि सारी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होंगे और सभी हमारे ऑनलाइन एग्जाम्स होते हैं। तो इसके लिए आप 28 एंड 29 सितंबर को आप साढ़े ग्यारह से लेकर साढ़े पाँच तक आ सकते हैं। समझ गए? यहाँ पर दो तरीके के टेंडर हैं, एक तो integrated online examination management system के लिए end to end software solution, ऐसी ही कंपनी जो सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन प्रोवाइड कराती हो उसके लिए एक टेंडर है, और दूसरा ऐसा टेंडर है जिनके पास पूरा सेटअप हो ऑपरेट करने के लिए, मेंटेन करने के लिए, ऑनलाइन टेस्टिंग और ट्रेनिंग करने के लिए, उनके पास सारे 53 डिस्ट्रिक्ट में सेंटर्स हों। इस तरीके के दो टेंडर हैं। तो अब मैं आपको बता दूं, ये जो टेंडर हैं उसके लिए इन्होंने पहले कह दिया कि interested agency firm can come for presentation and can send their proposal. मतलब जो भी कंपनियां या जो भी एजेंसियां या जो भी फर्म इसके लिए इंटरेस्टेड हैं वो अपने इस प्रेजेंटेशन के लिए हमारे लिए सेंड कर सकते हैं, इस प्रपोजल को सेंड कर सकते हैं। आपके पास कोई प्रोजेक्ट है, ईमेल आईडी दी है Vyapam at the rate M P dot N I C dot in पर, या फिर director dot P V at the rate N I C dot in पर, या A dot Hemlata at the rate M P dot government dot in पर। ये तीन इन्होंने मेल आईडी दी है। इस मेल आईडी पर आप अपना प्रपोजल, आपका जो प्रोजेक्ट है अपनी फर्म के द्वारा आप भेज सकते हैं। और ध्यान रखिएगा, इससे बहुत ही अच्छी सुविधा हो सकती है। डिस्ट्रिक्ट में जो एग्जाम होगा उससे डिस्ट्रिक्ट के स्टूडेंट्स के लिए आपको दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाने की ज़रूरत नहीं, दूसरे ज़िले में जाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो ये बहुत अच्छा है। यदि ये प्रपोजल जल्दी कंप्लीट हो जाता है तो हमारे एग्जाम भी जल्दी होने की संभावना रहेगी, क्योंकि सरकार को आपको पता है ज़्यादा से ज़्यादा सेंटर अभी कहाँ होते थे? इंदौर में होते थे, भोपाल में होते थे, सागर में, या फिर आपके बड़े बड़े डिस्ट्रिक्ट्स में होते थे, जहाँ जहाँ बड़े बड़े जिला है, शहर है, उन शहरों में होते थे, तो स्टूडेंट्स को आने जाने में परेशानियाँ होती थी। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप लोग मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग तीन की तैयारी कर रहे हैं तो करते रहिएगा, किसी भी प्रकार से अपनी तैयारी को ना छोड़ें, क्योंकि एग्जाम अब होने की संभावना जल्दी है। आपको पता होगा कि अभी उपचुनाव है तो आचार संहिता लग जाएगी, तो थोड़ा सा यहाँ एग्जाम नहीं होगा, लेकिन चुनाव फिनिश होने के बाद हो सकता आपका जल्दी काम हो जाए, आपके जल्दी एग्जाम्स हो जाएं यहाँ पर, क्योंकि ये जो टेंडर मांगा गया है ये भी जल्दी इसके फुलफिल हो जाएं, कंप्लीट हो जाएंगे, तो आपके ज़िले स्तर पर ही एग्जाम हो सकते हैं। तो देखिएगा ये जो विज्ञापन था ये मैंने आपको पूरा समझा दिया है, अब आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ये एग्जाम से रिलेटेड था, इसके टेंडर से रिलेटेड था, वो भी मैंने आपको बता दिया है। अब मुझे उम्मीद है कि आपका कोई भी डाउट नहीं होगा, कोई भी सवाल नहीं होगा। यदि अभी भी आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो आप मुझे कमेंट्स कीजिएगा। और यदि आप लोगों ने मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग तीन के अभी तक नोट्स नहीं मंगाए हैं, जो आपको सफलता के बहुत ही करीब लेकर जाते हैं, और जेल प्रहरी के नोट्स भी हमारे द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो आप अपने नोट्स मंगाने के लिए दिए गए number nine triple one seven double five zero three nine, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। इस नंबर पर अपना नाम और अपना एड्रेस लिखकर मुझे भेज दीजिएगा। यहाँ पर नोट्स की बुकिंग हो जाएगी, तीन चार दिन में नोट्स आपके घर पे स्पीड पोस्ट के माध्यम से पहुंच जाते हैं, जो आपको सफलता के बहुत ही करीब लेकर जाते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, जेल प्रहरी, एमपी पटवारी और मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग तीन के लिए भी नोट्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अच्छे से रहिएगा, और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के साइन पर क्लिक कर लें, जिससे आने वाले सारे लेटेस्ट वीडियो हमारे आपको मिलते रहेंगे। नमस्कार, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अच्छे से रहिएगा।